इंग्लेंड में सलमान शहरुक के पान का ठिकाना इंग्लेंड में इमारत, रेल, सडक, नदी, घड़ी और महरानी की चका चौन्द के बीच एक पान की दुकान भी अपना मुकाम बना रखे हुए है अमिताब हो या अनिल कपू सलमान खान हो या शहरुक खान यहाँ पर पान खाने आ चुके हैं, लंदन के अपटन पार्क में आनंद पान सेंटर है जो 40 साल से जुबान रंगीन कर रहा है गुजरात के गाओं में जन्मे किशोर पंडिया इसके मालिक है, बेटा और पोता भी अब दुकान पर रहता है जिस भी सितारे ने दुकान पर शरकत की है, उसकी तस्वीर दिवार पर लगवाई है दिवारे कम पड़ी तो अलग से स्टैंड बनवा कर फोटो लगवाई फिल्मी हस्तियां तो यहां है ही नेताओं की तस्वीरे भी चस्पा है लंदन के महापौर सादिक खान और डिप्टी महापौर राजे शगरवाल भी यहां आ चुके है पाकिस्तान के सभी सितारे अगर आते हैं तो पंडिया की दुकान का पान खाना नहीं भूलते इलागे में जादतर एशिया ही लोग रहते हैं इनमें भी हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी जादा है बॉलेवुट की दिवानगी भी खूब है जब भी आसपास कोई कारिकरम होता है तो लोगों के टिकट का इंतिजाम भी पंडिया ही करवाते हैं सिनेमा घर भी है वहाँ भी पंडिया का दखल है कहा जाता है मुबई की फिल्मी दुनिया से तालूक अच्छे हैं बड़े बड़े प्रोडियूसर और आयोचिकों से बातचीत है दुकान में 40 तरह के पान मिलते हैं मुलकों के हिसाब से कलेक्शन रखा है पंडिया बताते हैं कि हईश तो मेरी भी फिल्मी दुनिया में जाने की थी लेकिन किस्मत देखिए पूरी फिल्मी दुनिया मेरी दुकान पर आती है इंग्लेंड से लेकर स्कॉर्ट लेंड तक पान की चर्चा है पड़ोसी मस्ताग कहते हैं पान वाले तो और भी हैं लेकिन असली मिठास किशोर भाई की बोली में है किसी को भी मदद की जरूरत पढ़ जाए तो इनका ही दर्वाजा खटखटाता है कभी निराश नहीं लोटा है पंडिया सलमान खान की दिवान है पिछले दिनों जब सलमान नलंदन आये थे तो पहले दुकान पर आये और बाद में अपने कारिकरम के लिए गए पिछले साल अनिल कपू डायमन्ड की दुकान की उदखाटन में आये थे उनने देर रात याद आया तो रात में दुकान खुलवा कर पान खाया सितारे इसलिए भी यहां आते हैं कि उन्हें घर में होने का एहसास होता है जिस इलाके में यह दुकान है महापडोस में किसी महेश की दुकान है तो किसी रहमान की कोई गंगादर है तो कोई सलीव बारकिंग से लेकर अप्टन पार्क और इलफोर्ड तक तो ऐसा लगता है जिसे दिल्ली का चांदरी चौक हो या लाहौर का सलीवी मार्केट